हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Anuradha, a health care professional, और आप देख रहे हैं Anuradha Care channel. जब आप Pregnancy कंसीव कर लेते हैं तो आपके ब्रेस्ट में क्या-क्या चेंजेस आते हैं, क्या ब्रेस्ट के बदलाव से या फिर ब्रेस्ट में होने वाले चेंजेस से आप ये पता कर सकते हैं या फिर आप कंफर्म हो सकते हैं कि आपने इस महीने कंसीव कर लिए हैं। जनरली पीरियड आने से पहले भी बहुत सारे महिलाओं को ब्रेस्ट में दर्द होता है या फिर उसमें कुछ टेंडरनेस आ जाता है। सो अगर आप Pregnancy कंसीव कर लेते हैं तो ब्रेस्ट में क्या-क्या चेंजेस आते हैं और अगर आपका पीरियड आने वाला होता है तो आपके ब्रेस्ट में क्या-क्या चेंजेस आता है और उसमें आप कैसे डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं, आज की इस वीडियो में हम डिटेल में बात करेंगे। सो इसको बारीकी से समझने के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, वीडियो को स्किप बिल्कुल भी मत कीजिएगा। वीडियो शुरू करने से पहले मेरा आपको एक रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने Anuradha Care channel को सब्सक्राइब नहीं किए हैं या फिर चैनल में नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल बटन को भी हिट कीजिए ताकि इसी तरह का Pregnancy रिलेटेड वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। जब आप कंसीव कर लेते हैं यानी कि आपका फर्टिलाइज्ड एम्ब्रियो आपके यूटरस के वॉल में चिपकता है, यानी कि आपका इम्प्लांटेशन सक्सेसफुल हो जाता है या फिर आपका जो गर्भ धारण वो सफलतापूर्वक हो जाता है, तो इसके बाद आपके शरीर में बहुत सारे Pregnancy हार्मोन डेवलप होना शुरू हो जाते हैं, जैसे कि ईस्ट्रोजन, प्रोजेस्टेरोन और बीटा एचसीजी हार्मोन। सो इन हार्मोन के वजह से आपके पूरी शरीर में बहुत सारे चेंजेस आते हैं। आपका शरीर का वो हिस्सा जिसमें कि सबसे ज़्यादा चेंजेस आते हैं जब आप कंसीव कर लेते हैं वो है ब्रेस्ट। बच्चा पैदा होने के बाद ब्रेस्ट का सबसे अहम भूमिका होता है बच्चे को फीड कराने के लिए। सो इसीलिए जब आप कंसीव कर लेते हैं Pregnancy हार्मोन का सबसे पहला जो काम होता है वो है आपके ब्रेस्ट को तैयार करना। सो इसके वजह से ब्रेस्ट में सबसे पहले चेंजेस आते हैं और बहुत ज़्यादा चेंजेस आते हैं और ये जो चेंजेस होता है आपको पीरियड मिस होने से पहले भी नज़र आ सकते हैं। सो क्या-क्या चेंजेस आते हैं चलिए बात करते हैं। पहला जो चेंज है वो है कि आपका जो ब्रेस्ट है वो टेंडर हो जाएगा, यानी कि नर्म हो जाएगा, वो फूल जाएगा, यानी कि स्वेलन हो जाएगा, उसमें दर्द हो सकता है, यानी कि ब्रेस्ट के किसी भी पार्ट को अगर आप छुएंगे तो आपको दर्द हो सकता है। और सबसे ज़्यादा जो चेंजेस होता है आपके ब्रेस्ट में वो है आपके निपल के एरिया में और उसके आसपास के एरिया जिसको कि हम एरियोला बोलते हैं। Pregnancy कंसीव करने के बाद आपका निपल डार्क हो जाएगा, वो बम्पी हो जाएगा, यानी कि थोड़ा बहुत आगे प्रोट्रूड करने का आपका जो निपल का आसपास का एरिया है, जो सर्कल हो जिसको कि हम एरियोला बोलते हैं, वो उसका, उसका जो डायमीटर है वो भी थोड़ा बहुत इंक्रीज हो जाएगा। निपल के आसपास बहुत सारे छोटे-छोटे ग्लैंड्स होते हैं वो भी उभर के दिखने लगेंगे। ऐसा इसीलिए होता है क्योंकि ये जो ग्लैंड होते हैं वो ऑयल सिक्रेशन करते हैं जो कि निपल के एरिया को लुब्रिकेट करने में मदद करते हैं। लेकिन अगर आपका कंसेप्शन सक्सेसफुल नहीं हुआ है, यानी कि आपने कंसीव नहीं किया है और आपको पीएमएस यानी कि प्री मेंस्ट्रुअल सिंड्रोम है, तो आपका जो ब्रेस्ट है वो सिर्फ और सिर्फ टेंडर हो जाएगा या फिर उसमें थोड़ा बहुत दर्द हो सकता है, लेकिन आपका निपल में कोई भी चेंजेस नहीं आएगा या फिर आपका जो एरियोला का पार्ट है उसमें भी कोई भी चेंजेस आपको नज़र नहीं आएंगे। तो अगर पीरियड मिस होने से पहले आपके ब्रेस्ट में टेंडरनेस, स्वेलननेस और पर्टिकुलरली आपका निपल और एरियोला का पार्ट में इतने सारे चेंजेस नज़र आ रहे हैं तो पक्का आप इस महीने कंसीव कर लिए हैं। लेकिन फिर भी आपके Pregnancy को कंफर्म करने के लिए आपको पीरियड मिस होने का इंतज़ार करना पड़ेगा। पीरियड मिस होने के तीन चार दिन के बाद या फिर छः सात दिन के बाद तुरंत ही आपको एक Pregnancy टेस्ट कर लेना होगा। अगर Pregnancy टेस्ट में आपको दो पिंक लाइन या फिर पॉजिटिव साइन नज़र आता है तो आपने कंसीव कर लिए हैं। सो, मैं उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो में आपका ये डाउट क्लियर हो गया होगा कि पीरियड आने से पहले ब्रेस्ट में क्या चेंजेस आते हैं, जिसको कि हम पीएमएस बोलते हैं, और अगर आपने कंसीव कर लिए हैं तो आपके ब्रेस्ट में क्या-क्या चेंजेस हो सकते हैं। सो, और एक नए इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ फिर मिलती हूँ। तब तक के लिए stay healthy and stay happy and keep watching.